देख रहे हैं Khabar Fast. तेज खबर, पैनी नजर।
नमस्कार, मैं seema gill और आज हम बात कर रहे हैं अध्यात्म की। अध्यात्म हिंदुस्तान का अध्यात्म ने पूरे विश्व भर को रास्ता दिखाया। जब जब पूरे विश्व को ज़रूरत पड़ी है, एक नया रूप अध्यात्म का दुनिया के सामने भारत का निकल के आया है। आज कुछ परिस्थितियां हैं जब कोरोना काल पूरे विश्व भर में एक अपनी अलग जो प्रॉब्लम्स है वो दर्ज करा चुका है। दूसरी तरफ हिंदुस्तान की सड़कों पर किसान बैठा हुआ लगातार तीन महीने के आसपास हो रहे हैं किसानों को बैठे हुए। तमाम तरह की परिस्थितियां हैं जिनसे लड़ना कई बार ऐसे लगता है कि बहुत मुश्किल है, लेकिन हमें उम्मीद है क्योंकि हम वो देश हैं जहां पर अध्यात्म ने हर विपरीत परिस्थितियों में अपने अपने तरीके से हमें आकर रास्ता दिखाया। आज उसी तरह की कुछ संदर्भ में हम एक विस्तार पूर्वक चर्चा करने जा रहे हैं और हमारे साथ हैं मैत्रेय दादाश्री जी। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह की जो परिस्थितियाँ अब डेवलप हुई उनमें क्या कोई रास्ता दिखाई देता है, क्या हम लोगों को प्रिकॉशंस लेने की ज़रूरत है और क्या एक दूरदृष्टि रखने की ज़रूरत है सरकार को, आम आदमी को, और एक अध्यात्म का जो रूप है, जो आध्यात्मिक गुरु हैं उनको किस तरीके से इस सारे जो सिचुएशंस क्रिएट हुई हैं उन सब में किस तरीके से मार्गदर्शक के तौर पर काम करने की ज़रूरत है। तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। सबसे पहले दादाश्री जी, आपका नमस्कार Khabar Fast परिवार पर। मैं आपसे जानना चाहती हूँ क्योंकि देखिए जिस तरीके से लगातार मैं कह रही हूँ कि पूरे दुनिया भर को हमारा जो अध्यात्म है उसने कई बार रास्ते दिखाए हैं। अभी भी कोरोना काल में जब सब लोग परेशान थे, लेकिन हमने अपनी जो हमारी जो परंपरागत जो प्रोसेस थे उसके तहत हमने कुछ ऐसे रास्ते दिखाए कि एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट डेवलप हुआ कोरोना में। और आज बड़े गर्व के साथ हम कह सकते हैं कि दुनिया भर को हमारे यहाँ से मेडिसिन्स जा रही हैं जो कोरोना की। तो उस वक्त में जब हमारे पास हम हैं उस लायक कि हम दिखा सकते हैं, किसान आंदोलन बीच में चल रहा है, आपको क्या लगता है कि अध्यात्म गुरुओं की ज़रूरत अभी है इस सिचुएशन में?
मैं कहूँगा कि आध्यात्मिक गुरु ही नहीं पर आध्यात्मिक ज्ञान की ज़रूरत है यहाँ पर, या आध्यात्मिक परिवर्तन की ज़रूरत है यहाँ पर, कि जब ऐसा माहौल बनता है देश में जहाँ पर दो अलग you know भाग हैं या दो अलग पार्टीज़ हैं जहाँ पर दोनों का एक दूसरे से बात ही नहीं हो रही है, तो ये आपका फ़र्ज़ बन जाता है। जैसे आपके घर में भी दो लोगों का एक साथ है ना मनमुटाव हो गया, बातचीत नहीं हो रही है, तो आप उन दोनों को एक साथ ला के बातचीत करने की कोशिश करते हो। वैसे अगर देश को हम देखते हैं एक आध्यात्मिक व्यक्ति के तौर पे, मैं पूरे देश को अपने परिवार समझता हूँ, तो यहाँ पर हमारे परिवार में दो भाग हैं जो एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हैं। तो हमारी तरफ से ये कोशिश हम करते हैं कि आप आएँ, साथ में बैठें और अपना जो भी सोल्यूशन हो या जो भी आपको हल निकालना हो वो आप निकाल सकते हो। तो ये इसी मकसद के साथ हम वहाँ गए और अपनी तरफ से हम हम उनकी जो बात थी उसको समझने की कोशिश की, उनका दुख जो था उसको समझने की कोशिश की और उनको हमने आध्यात्मिक संदेश भी दिया, तो जिसका असर हमें लगता है कि काफ़ी उसका अच्छा असर आएगा।
अच्छा, आप क्योंकि कल मिले हैं राकेश टिकैत जी से, आपका क्या एक्सपीरियंस रहा उनसे बात करने के बाद? आपको कुछ ऐसे पॉइंट आपको नज़र आ रहे हैं जिन पर एफर्ट्स लगाने की ज़रूरत है या कोई रास्ता दिखाने की ज़रूरत है आ, सरकार में और किसानों के बीच में कहीं पर तालमेल जो नहीं बैठ पा रहा है, जो वार्ता बंद हो चुकी है, उसको आ, उसके कारण कोई आपको नज़र आ रहे हैं कहीं पर?
और डर मैं ये कह सकता हूँ कि इसके वजह से कहीं पर उन दोनों के बीच में बातचीत नहीं हो रही है। तो जब बातचीत शुरू हो जाती है तो अविश्वास अपने आप विश्वास में बदल सकता है। तो यही हमने कोशिश हमारी तरफ से कि सुनने के बाद हमें ये लगा कि हम सब एक ही परिवार के सदस्य हैं, तो आप जाएं, बात करें और इसका हल जल्दी से जल्दी निकालें। तो उनके पास से तो हमें बहुत प्रेम मिला। जब राकेश टिकैत जी से हम मिले भी तो उन्होंने प्रेम पूर्वक स्वागत किया, शांति से बात सुनी, हमारा संदेश भी उन्होंने सुना, उन्होंने अपनी व्यथा बताई। तो हमने भी कहा कि आप जो भी आपको अपना है ना, जो अपनी जो दुख है, दर्द है, उसको आप शांति तरीके से सरकार तक पहुंचाओ और हम ये भी कोशिश करेंगे बहुत जल्द सरकार भी आपसे बात करे, आप सरकार से बात करें, ताकि सब जगह पूरे देश में एक शांति का माहौल फिर से बना रहे।
अच्छा, जिस तरीके से आप किसानों के पास गए हैं, कल राकेश टिकैत जी से मिले हैं, क्या ऐसा लगता है कि आप सरकार अगर ज़रूरत पड़ेगी तो सरकार के साथ भी बातचीत करेंगे, उनको समझाने की या रास्ता दिखाने की कोशिश की कहीं पर? क्योंकि अविश्वास की भावना जो बार बार आप कह रहे हैं उसमें दोनों पक्ष के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि विश्वास, क्योंकि जिसको जिसके पास विश्वास है और जिसके प्रति है तो जिसके प्रति है उसको भी बनाने की ज़रूरत है। तो सरकार की तरफ से भी क्या कदम उठाने की ज़रूरत है, उस पर कोई आपकी तरफ से पहल हो रही है या आगे हो सकती है?
से ज़रूर हम कोशिश करेंगे, जो हमने वहाँ पर भी कहा जब हम मिलकर भी आए तभी, कि हमारी तरफ से हम हर कोशिश करेंगे जहाँ पर शांति बने रखे, जहाँ पर हम सब लोग है ना बहुत ठीक से पहले जैसे थे वैसे ही हम अपना काम को आगे लेके जाएं। जो आपने अभी उदाहरण थोड़ी देर पहले दिया, कोरोना काल, तब जब सब बंद हो, हो चुका था, अभी फिर से शुरू हो गया तो अचानक से हमारा किसान आंदोलन जो आया है फिर से ऐसे लगता है कि देश में एक रुकावट जैसे आ गई है, कहीं पर हम रुक गए हैं। तो उसको गति देने की कोशिश करना और सरकार से ये अनुरोध करना कि आप बात करें। हम सरकार को ये नहीं बता सकते कि आपको क्या करना है और हम मार्गदर्शन नहीं कर सकते सरकार का, हम सिर्फ उनको आमने सामने बैठाने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि विषय का ज्ञान हमें भी नहीं है। किसान जो उनका बिल है या उनकी जो व्यथा है हमने सिर्फ सुना है, पर सरकार और किसान दोनों आपस में बैठें और जो सबसे अच्छा हो हल, जो सबके लिए भला हो, वही वो करें।
लेकिन देखिए दादाश्री जी, मैं जानना चाहती हूँ क्योंकि जब जब ऐसा होता है, कई बार आप देखेंगे कि हमारे जो अगर हम अपने इतिहास को खंगालते हैं तो कई बार ऐसी परिस्थितियाँ आती है जब धर्म ने आके अपना काम किया, तो अध्यात्म की हमें जो ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि अध्यात्म की जिम्मेदारी बहुत बड़ी होती है और बहुत व्यापक होती है, क्योंकि जो राजनीतिक दल हैं उनकी फिर भी महत्वाकांक्षाएँ लिमिटेड होती हैं, वो अपनी पार्टी के ओरिएंटेड रहते हैं या अपने एक वोट बैंक के प्रति उनका ज़्यादा रहता है रुझान, लेकिन जहाँ अध्यात्म की बात आती है तो अध्यात्म व्यापक हो जाता है, उसकी दूरदर्शिता बहुत ज़्यादा होती है एज कम्पेयर टू दूसरों से। तो कहाँ पर क्या ऐसा लगता है, क्योंकि अभी से पहले भी ये पहल हो जानी चाहिए थी, क्योंकि इतना लंबा जो स्ट्रगल हुआ है, आप कोरोना में इतनी लंबी इकोनॉमिक जो स्ट्रगल चल रही है, उसके बाद में तीन महीने से लगातार आप देखेंगे पूरी तरीके से जो बॉर्डर पर जो इंडस्ट्रियल एरिया है वो पूरी तरीके से ठप है, आपके हाईवेज ब्लॉक हैं, लेकिन दोनों तरफ से बातचीत हो रही है लेकिन उस तरीके से नहीं हो रही जैसे होनी चाहिए थी। तो क्या कहीं पे लगता है कि बीच में एक मध्यस्थता का जो बिंदु था वो अध्यात्म हो या सामाजिक सरोकार से जुड़े हुए लोग हैं, उनकी तरफ से पहल पहले होनी चाहिए थी जो नहीं हुई है अभी तक?
मैं मेरी बात कह सकता हूँ, मैं किसी और की तो बात नहीं कह पाऊँगा। जब तीन महीने, शुरुआत के तीन महीने हुए, जब छब्बीस जनवरी तक अगर हम देखते हैं, बातचीत हो रही थी सरकार और किसानों के बीच में। जब ये बातचीत बंद हो गई और 26 जनवरी को जो हिंसा हुई वो दूसरी घटना, और तीसरा राकेश जी की आंखों में जब आंसू आए, तब ये सारी चीज़ें कुछ अच्छी नहीं हो रही थी। बातचीत बंद होने के बाद, हिंसा होने के बाद, उनके आंखों में आंसू देखने के बाद फिर मन में ऐसा लगता है कि हमारी तरफ से हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि निर्णय लेना होता है वो दोनों को लेना होता है, सरकार और किसानों को। हमें सिर्फ ये था कि हम जाके सुने उनके दुख को कि क्या तकलीफ़ है, और उस दुख में हम शांति और प्रेम देने की कोशिश करें। और उन्हें भी हम यही कहा कि आप विश्वास रखें, प्रेम के साथ, शांति के साथ अपना संदेश आगे रखें। तो ये एक हमला हमारी तरफ से एक बस एक पहल है जो हमने किया है। और आपका जो जो सवाल है वो यही है कि आध्यात्मिक जो ज्ञान है या आध्यात्मिक जो अवस्था है जो मार्गदर्शन के रूप में जब आती है तब देश को एक नई राह मिलती है। तो मैं ज़रूर मानता हूँ ये होता है, इतिहास में पहले भी हमारे पुराणों में ऐसा हो चुका है देश में, पर जहाँ जहाँ ज़रूरत लगती है, जहाँ जहाँ आध्यात्मिक ज्ञान की ज़रूरत होगी, वहाँ वहाँ कोई ना कोई तो पहुँचते ही हैं और वो ज्ञान दिया ही जाता है। तो हमारे पहले भी कई लोगों ने किए हैं, जो भी गुरु हैं भारत देश के, ज़रूरत हुआ तो पहुँचे हैं। आज हम यहाँ पर हमें लगा तो हम पहुँचे, कहीं और कब कुछ लगेगा तो कोई और पहुँचेगा, पर सबके कार्य क्षेत्र है। जैसे मैं आध्यात्मिक हूँ तो आध्यात्मिक कार्य क्षेत्र होता है जिससे कि भीतर ही हमें हमारा काम करना है। तो हम जो राज्य चलाना है, शासन करना है या किसान का काम करना है, वो हम नहीं कर सकते। तो हमारे कार्य क्षेत्र में हम जो मार्गदर्शन कर सकते हैं उतना ही बता सकते।
लेकिन आपने बहुत महत्वपूर्ण किया, आप, आप क्योंकि आपका कार्यक्षेत्र अध्यात्म है, अध्यात्म का मतलब internal journey as compare to कि बाहर की तरफ, दुनिया की बजाय आप अपने को अंदर से समझिए। और आप दूसरी तरफ प्यार की बात करते हैं, क्योंकि प्यार अपने आप में इतना व्यापक वर्ड है, अगर उसका भरपूर इस्तेमाल किया जाए तो दुनिया की बड़ी से बड़ी परेशानी को ख़त्म किया जा सकता है। व्यक्तिगत तौर पर मेरा अनुभव भी ऐसा ही कहता है। तो क्या आपको लगा कि जब आप किसान आंदोलन में गए हैं, राकेश टिकैत जी से मिले हैं, कि कहीं पर प्यार की कमी दिखी और अब वो है तो वो कहाँ से है, किस तरफ से है, जहाँ से आना चाहिए तो कोई रास्ता निकल सकता है। प्यार अपने आप में क्योंकि बहुत व्यापक है और मुझे लगता है परिपूर्ण है, अगर उसका भरपूर इस्तेमाल किया जाए तो बड़ी से बड़ी परेशानी सुलझ सकती है। तो कहीं आपको लगता है कि सरकार को प्रेम भाव दिख और ज़्यादा दिखाना चाहिए किसानों के प्रति?
प्रेम भाव होना और उस तरह से काम करना, इसमें थोड़ा सा फ़र्क हो सकता है। सरकार को, जैसे मैं मैं ये सोचता हूँ, मेरी जो समझ है वो ये है कि सरकार को हम हमारे माता पिता के रूप में देखें और सरकार प्रजा को, लोगों को बच्चे की तरह देखें। जब ये भाव आता है तो विश्वास बन जाता है, जब ये भाव नहीं है तो अविश्वास आ जाता है कि सरकार अपने सभी लोगों का सुने, उनकी बात को गंभीरता से सुनने के बाद उस तरह से कुछ एक्शन ले। और जहाँ तक किसानों का है, वो भी अपने सरकार को एक बड़े हैं, माता पिता के रूप में देख सकते हैं, अपनी बातें रख सकते हैं, जो उन्होंने रखी भी बहुत तरी, अच्छी तरीके से रखी उन्होंने अपनी मांगे। पर जब ये दोनों एक दूसरे को बहुत प्रेम से देखते हैं, अपने ही देश के नागरिक हैं, जब प्रेम से देखते हैं तो अपने आप ही विश्वास बन जाता है वहाँ पर, फिर काम करने के लिए आसान हो जाता है। तो मैं कहूँगा कहीं पर तो प्रेम का अभाव ज़रूर है, वो शायद किसानों की तरफ से हो या सरकार की तरफ से हो। इसमें बड़ा कौन है तो सरकार, जो पूरा देश चलाती है। सरकार में कोई एक व्यक्ति नहीं होता, एक संस्था संस्था है या सिस्टम है बड़ी। तो ये बात राकेश जी भी समझते हैं, तो वो भी कह रहे हैं कि हाँ मैं कोई बात नहीं, हम रुकेंगे, जब सरकार को लगेगा तब हम उस हिसाब से जो कहेंगे हम करेंगे। पर वो संस्था है, उसे समय लगता है। कभी जब कभी जटिल ऐसे कुछ प्रश्न होते हैं तो अपना एक समय लेती है। तो प्रेम जब इसमें आ जाता है बातचीत में तो आपको उसका तुरंत हल दिख जाएगा, तुरंत। और जैसे ना आध्यात्मिक ज्ञान जो है वो पुस्तकी ज्ञान नहीं है, तो उसे कहीं पर तो हमारे लाइफ में, हमारे जीवन में भी हमें उसे उतारना चाहिए। यूज़ करते हैं अपने लाइफ में आध्यात्मिक ज्ञान को, तब आप देखोगे उसका हल होते हुए। तो आप एक बार मैंने उनसे ये कहा कि प्रेम शांति से आप आगे बढ़े और सरकार भी उसी तरह से बढ़े, तो आपको बहुत ही अच्छी चीज़ इसमें दिखाई देगी।
अच्छा, आप क्योंकि हम किसान की बात कर रहे हैं, अध्यात्म की बात कर रहे हैं, अध्यात्म थोड़ा सा और आगे लेके जाते हैं क्योंकि अल्टीमेटली हमको चाहे वो आंदोलन हो, चाहे सिस्टम में काम कर रहे लोग हों या कोई भी और हमारा टारगेट हो, लेकिन उस सब में अल्टीमेटली हमें ये है कि हमारी लाइफ कैसे खुशहाल रहे, क्योंकि चाहे वो किसान आंदोलन से जुड़ा हो तो किसान की लाइफ कैसे खुशहाल होनी चाहिए, देश की बात हो तो देश आगे कैसे बढ़े, ताकि सबको एक व्यापक रूप से और परिपूर्णता के साथ वो जो उसका हक बनता है वो उसको मिले, वो अपनी लाइफ को सहज तरीके से जाके जी सके। उस सब में आप जो बात करते हैं कि स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन की आप बात करते हैं, मैं आपके बारे में जब पढ़ रही थी तो मैंने देखा कि सबसे ज़्यादा जो आपका फोकस है स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन, उसको आप किस तरीके से देखते हैं? क्या अभी जो हमारे आज की परिस्थितियां हैं, क्योंकि बेरोज़गारी अपने आप में चरम पर है, अर्थव्यवस्था डाउन जा रही है दिन ब दिन, रोज़गार के नए अपॉर्चुनिटी उस तरीके से क्रिएट नहीं हो रहे हैं। उस वक्त में जब आप अपनी बेसिक नीड के लिए स्ट्रगल कर रहे हो, एक कहावत है कि भूखे पेट ना भजन होए गोपाला, जब आप भूख से व्याकुल हैं, आपके पास रोज़गार नहीं है, उस वक्त में स्पिरिचुअलिटी को किस तरीके से देखना चाहिए? क्या वो आ, आ, रास्ता दिखा सकती है? मैं उस पर आपसे चाहती हूँ कि आप थोड़ा प्रकाश डालें प्लीज़।
जो परिस्थिति है देश में, वहाँ पर भी आप देखते हो अविश्वास और डर, और अविश्वास जब विश्वास बन जाता है, डर जब प्रेम बन जाता है, वही आध्यात्मिक परिवर्तन है, ये आध्यात्मिक गुण है। जब इसका विकास होता है तब आपकी सारी जो काम है लाइफ में, जीवन में, अपने आप बनना शुरू हो जाती हैं। सब ठीक होता है। जैसे आपने कहा जॉब नहीं है या बेरोज़गारी है और खाने को नहीं है या रहने के लिए नहीं है, तो ये जो आपकी जो बेसिक नीड है उसके लिए भी अगर आप स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ बढ़ते हो, आध्यात्मिक परिवर्तन के लिए बढ़ते हो, आध्यात्मिक गुणों के साथ, तो जीवन में वहाँ पर भी बदलाव आता है। अगर हम किसानों का भी उदाहरण देखते हैं तो उनकी जो उपज होती है, जो अनाज मिलता है, वो जैसे बारिश होगा उस तरह से वो बनाते हैं। तो हर साल जितनी सफल उनको फसल मिलती है हर साल, उसमें ही उन्हें गुजारा करना है। तो ये सीखते हैं हम किसानों से, जितना मिला उसके आस उसी के साथ हमें हमारा पूरा जीवन निकालना है। कभी ज़्यादा आया कभी कम आया। लाइफ में भी ऐसे हो, कभी कुछ हो कभी ना हो, पर उसके साथ अपने आप को अलाइन करना है, उसके साथ अपने आप को बिठाना है, ठीक से सहजता स्वीकार करना है और खुशी खुशी करना है।
सहजता से स्वीकार कर।
जहाँ पर अंदर दर्द नहीं है, अंदर आपको खुशी महसूस होती है, जो मिला मेरे लिए जितना ज़रूरत था उतना मुझे मिल गया, ये जो भाव आ जाता है आपके भीतर, तो कहीं से छीनने की कोशिश जो है बंद हो जाती है। ज़्यादा चाहिए ये जो भाव है वो बंद हो जाता है, क्योंकि जीवन क्षणभंगुर है, जैसे हम कहते हैं, बहुत मतलब हमेशा के लिए कोई यहाँ पर रहने वाले नहीं है, आप यहाँ से इस देह से निकलने वाले हो। ये ज्ञान जब आपके पास पहुँच जाता है तो किसी और चीज़ को पकड़ने की कोशिश आप करते नहीं हो। आपको पता है कि आज जो मेरे पास है वो कल नहीं रहेगा, क्योंकि शरीर आपके साथ नहीं रहेगा हमेशा। तो चीज़ें जब बदल ही रही मेरे साथ, तो किसे पकड़ना, किसको अपने पास रखना, किसको हमसे दूर रखना, ये सब खत्म हो जाता है, अंत हो जाता है एक समय पे। ये ज्ञान जब आपके भीतर पूरी तरह से ठहर जाता है, आपके शरीर का मन का भाग बन जाता है, तब आपके लाइफ में हर हर स्तर पर बहुत बड़ा बदलाव दिखता है। उसी को हम परिवर्तन देखते हैं, एक आंतरिक परिवर्तन है।
बिल्कुल, आप जो बात कह रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि व्यक्तिगत तौर पर मुझे ऐसा अनुभव मैंने किया लाइफ में कि जब आप चीज़ों को सहजता से स्वीकार कर लेते हैं और परिस्थितियों के हिसाब से आप खुशी और दुखी को अनुभव नहीं करते, बल्कि इससे आप सेम प्रोसेस में इससे उसको आप मेंटली लेवल पे आप मेडिटेटिव माइंड के स्टेटस में आप होते हैं उस वक्त में। और ये मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है हम सब के लिए, क्योंकि परिस्थितियाँ हमेशा एक जैसी होती नहीं है और ना होंगी कभी भी, चाहे वो आपके किसी भी लेवल पे हो, आपके लिए हर रोज़ कोई ना कोई नए चैलेंज होंगे। अभी लेकिन जिस तरीके से वापस हम क्योंकि देश की बात कर रहे हैं, हम किसान की बात कर रहे हैं, सरकार की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये बड़ा मुद्दा है आज की डेट में और इन सबसे हमें बाहर निकलना है। यहाँ पर भी परिस्थितियाँ आपके हमेशा अनुकूल नहीं रहेंगी। किसान आपने दिया जिस तरीके से बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, क्योंकि किसान से हम सीख सकते हैं कि वो आ, हर विपरीत परिस्थितियों में भी अपने आप को मेंटेन रखता है, सस्टेन करता है और सबका पेट भरता है। वैसे ही अगर आज हमारी विपरीत परिस्थिति हो तो हमें हौसला नहीं छोड़ना है और कहीं ना कहीं कोई रास्ता निकालना है। आपको लगता है कि यहाँ इस आंदोलन के नज़रिए से आप जब देखते हैं तो कोई रास्ता क्या नज़र आता है? आम आदमी को उस आंदोलन को किस तरीके से देखना चाहिए और उसमें किस तरीके से भागीदारी अपनी, क्योंकि हर आदमी के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अगर कोई काम है उसमें अपनी जिम्मेदारी सुनिश्चित करे, अपनी भागीदारी सुनिश्चित करे। तो क्या आम आदमी को इस आंदोलन को किस तरीके से देखना चाहिए ताकि कहीं कोई रास्ता निकले, समाधान की तरफ हम जाएं? क्योंकि क्वेश्चन करना बहुत आसान है लेकिन रास्ते निकालना मुश्किल है, लेकिन अल्टीमेटली आपको वही करना होता है, तभी आप एक परम आनंद को अनुभव कर सकते हैं। तो आपको क्या लगता है कि इस आंदोलन के नज़रिए से आप आम जनता को क्या मैसेज देना चाहते हैं कि उनको किस तरीके से किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए ताकि ये चीज़ें खराब ना हो बल्कि सुधरें और सकारात्मक रूप लें?
जो भी सरकार सोचती है, सरकार को जो ठीक लगता है वो सरकार करेगी। जो किसानों को ठीक लगता है, किसान अपना पक्ष सरकार को बताएगी, उस तरह से निर्णय होगा। आम जनता, जो आम जनता है वो इसमें अपना कुछ भागीदारी नहीं कर पाएगी, क्योंकि सही और गलत आम जनता को पता नहीं है, वो सिर्फ किसान और सरकार को पता है। तो यहाँ पर एक ये चीज़ ज़रूर हुई है कि हम मानसिक तौर पे रुक गए हैं। जो हमारा जो सिस्टम चल रहा था देश का, वो कहीं पर सब लोग एक ही चीज़ टीवी News पे देखते हैं, किसान आंदोलन चल रहा है, चल रहा है, उसका अंत नहीं दिखाई दे रहा है, कब रुकेगा, क्या हल निकलेगा। तो इसके बदले आपको ये करना चाहिए कि जो आपकी ज़िंदगी में जो आज चल रहा है उसके ऊपर आप ध्यान केंद्रित करें। जो आपके जीवन के लिए जो प्रगति जो आपको करनी है, जो आपका भविष्य है, आपको उसी की तरफ जाना चाहिए। तो आग, आप अगर यहाँ पर किसान आंदोलन या सरकार का जो निर्णय है, यहाँ पर आप अपने हिसाब से पक्ष बना सकते हो, जो आपका पूरा है ना अधिकार है, पर आपकी ज़िंदगी जो रोज़मर्रा चल रही है उस उस वो वहाँ पर रुकिए मत, क्योंकि पूरी एक एक सिस्टम है देश का, उसे हमेशा कंटिन्यू चलते रहना चाहिए। कहीं पर रुक जाती है तो वो थोड़ा टॉक्सिक बन जाता है, है ना, वो फिर वो थोड़ा पॉइजनस बनने के बाद फिर चीज़ें ख़राब करना शुरू करती है।
तो अगर ये बातचीत रुक गई है पूरी तरह से या हल नहीं निकलता है तो देश के लिए अच्छा संकेत नहीं है इसमें।
बिल्कुल, देखिए ये आ, क्योंकि लगातार जिस तरीके से किसान मुद्दा हिंदुस्तान में बड़ा मुद्दा है और लगातार सरकार और किसानों के बीच में जो बातचीत चल रही थी वो कहीं पर आकर थम गई है। उसके बीच में जिस तरीके से दादाश्री जी भी बोल रहे हैं कि हमको सहज भाव से चलना है, क्योंकि चलना बेहद ज़रूरी है। आप अगर प्रभाव को रोकते हैं तो चाहे वो नदी का प्रभाव हो चाहे ज़िंदगी का, तो उसमें कई सड़न पैदा हो सकती है, कहीं रुकावट पैदा हो सकती है जो पूरे तरीके से हमें हमें नुकसान दे सकती है, टॉक्सिन डेवलप कर। तो हमें कहीं ना कहीं ये रास्ते निकालने हैं, चलते हुए आगे की तरफ प्रगति के शील माइंड के साथ में हमको आ, रास्ते निकालें। रास्ते भी वो हों जो सबके लिए खुश खुशी देने वाले हों। व्यापक रूप से एक दूरदृष्टिता को देखते हुए सरकार और किसानों के बीच में कोई ऐसा कम्युनिकेशन दोबारा से स्टार्ट होना चाहिए जहां से समाधान निकले। और समाधान क्योंकि तभी निकलेगा जब हम एक बड़ी अप्रोच के साथ में, एक व्यापक सोच के साथ में आमने सामने बैठेंगे और बातचीत से ही समस्या का हल निकलेगा। लगातार हम भी कहते आ रहे हैं और आज दादाश्री जी भी जिस तरीके से कह रहे हैं, हम उम्मीद यही करते हैं क्योंकि लगातार इतने लंबे टाइम से जो सरकार और किसान के बीच में संघर्ष चल रहा है वो एक विराम की परिस्थिति में आना चाहिए, समाधान निकलने चाहिए। इसी उम्मीद के साथ आज के लिए इतना ही। देखते रहिए Khabar Fast.
आप देख रहे हैं Khabar Fast, तेज खबर, पैनी नजर।